नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको केसर के कुछ फ़ायदों के बारे में बता रहे हैं कि हाँ दोस्तों, केसर कितना फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ दोस्तों, खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ केसर का प्रयोग कई आयुर्वेदिक में भी किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, हल्के लाल रंग होने के साथ साथ यह आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद भी साबित होता है। जी हाँ दोस्तों, केसर की खुशबू बहुत तेज होती है, इसलिए इसे मीठे व्यंजनों में ज़्यादातर डाल के खाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, केसर कश्मीर में पैदा होता है। जी हाँ दोस्तों, इसे गर्म पानी में डालकर गहरा पीला रंग भी बनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, पेट संबंधी बीमारियों के लिए केसर बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। जी हाँ दोस्तों, चोट लगने या पैर मुड़ने जैसी समस्याओं में भी केसर का यदि लेप लगाया जाए तो उसके लिए भी यह काफ़ी फायदेमंद होता है। तो चलिए दोस्तों, आइए अब हम जान लेते हैं केसर का आपको इस्तेमाल कैसे करना है। केसर खाद्य पदार्थों की सुगंध का स्वाद और इजाफा करता है। केसर को खीर, बिरयानी, मिठाई और दूध इत्यादि में इस्तेमाल किया जा सकता है। केसर के दूध में मिलाकर पीने से त्वचा का सांवलापन दूर हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, अब हम कैसे चुने केसर वो भी देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, केसर बहुत महंगा होता है। कई नकली उत्पादकों पर केसर का रंग चढ़ाकर उसे केसर का नाम बोल दिया जाता है और उसे बेचा जाता है। असली केसर और नकली केसर की पहचान करने के लिए आपको गर्म पानी अथवा दूध में थोड़ा सा केसर डालकर देख लीजिए। अगर वह फौरन रंग छोड़ दे तो समझ जाइए कि यह नकली है। असली केसर कम से कम 10 से 15 मिनट बाद गहरा लाल रंग छोड़ता है और उसके साथ महक आने लगती है। चलिए दोस्तों, अब हम विस्तार से उसके गुणों के बारे में भी जान लेते हैं। सर दर्द को दूर करने के लिए केसर का उपयोग किया जा सकता है। फिर सर दर्द होने पर चंदन व केसर को मिलाकर उसको सर पर लेप करने से सर दर्द में आपको राहत मिलती है। अगर बच्चों को सर्दी जुकाम समस्या हो तो केसर वाला दूध सुबह शाम पिलाएं, बच्चों की सर्दी खांसी जुकाम में आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, गैस एसिडिटी से भी राहत दिलाने में यह बहुत काफ़ी मदद करता है। यह हमारी पाचन क्रिया को दुरुस्त रखता है। बच्चों को सर्दी अगर समाप्त ना हो रही हो तो बच्चों की नाक, माथे, छाती और पीठ पर केसर, जायफल और लौंग का लेप लगाने से उनको बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। जी हाँ दोस्तों, महिलाओं के लिए केसर बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। महिलाओं की कई शिकायतें जैसे मासिक चक्र में अनियमितता, गर्भाशय में सूजन, मासिक चक्र के समय दर्द होना जैसी समस्या केसर का सेवन करने से आपको आराम मिल सकता है। केसर का दूध के साथ उसे शारीरिक शक्ति भी हमारे शरीर में बढ़ती है। किडनी और लीवर के लिए भी केसर बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। यह ब्लड लेवल और लीवर की समस्या को ठीक करने में काफ़ी मदद करता है और यह रक्त शुद्धिकरण करता है। अर्थराइटिस मरीजों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है।
यह जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है। यह थकान को दूर करने और मांसपेशियों को राहत दिलाने में भी काफ़ी आराम दिलाता है और यह बहुत ज़्यादा कारगर होता है। जी हाँ दोस्तों, जिनको नींद ना आने की समस्या होती है, यह उनके लिए भी बहुत ज़्यादा कारगर होता है। अनिद्रा की शिकायत को दूर करने के लिए केसर काफ़ी उपयोगी होता है। इसके लिए आपको इसके साथ यह अवसादी को दूर करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है। रात को सोने से पहले दूध में केसर डालकर यदि आप पी ले तो आपको अनिद्रा की बीमारी दूर हो जाएगी। केसर में क्रोसिन नामक का तत्व पाया जाता है, जो वैज्ञानिक रूप से बुखार को दूर करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। इसके साथ यह एकाग्रता, शक्ति और रिकॉल क्षमता को भी बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। चंदन को केसर के साथ घिसकर उसका लेप माथे पर लगाने से सर का दर्द, आंखों और दिमाग की अश्लीलता मिलती है। इस लेप को लगाने से दिमाग तेज होता है। जी हाँ दोस्तों, आप केसर का इस्तेमाल करना आज से ही शुरू कर दीजिए। मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि दोस्तों हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती है।